नमस्कार मी कीरन इंडियन टीवी न्यूस चो बुलिटिन मने अपले सर्वान चो स्वागर नजर टौकेत का हिठण घणा मुडिन वर दिनांक 132,020 को शाहिन बाग अठकल्यान में CAA, NPR और NRC काईदा विरूद धर्नी अंदोलन चड़ रहे हैं इस अंदोलन में अलग-अलग तरह से निदर्शन किये जा रहे हैं कभी महिला एं और बच्चे देश भक्ती गीत गा कर तो कभी आपसी भाई चारे पर आधरित वारता लब कर तो कई भी 300 फूलों से रंगोली बना कर तो कभी कैंडल जला कर अपने अमन के संदिश दे रहे हैं दिल्ली की घटना पर शोग जताते हुए कल रक्तदान शिविर का भी आजजन किया गया था इसमें संकल्प बलड बैंक के सहयोग से तकरीबन 200 महिला और कुछ पूरुशों ने रक्तदान कर डॉक्टर बाबा सहिब अमिर्ट करके सवीधान को बचाने का संकल्प लिया और जो लोग हम भारतियों को जात धर्म के नाम पर बाटना चाह रहे हैं उन्हें या संदिश दिया कि लहू का रंग एक है और ये जिन्दगी बचाना जानता है लहू कभी जात परत नहीं देखता और कभी इनसानों को जोडने का काम करता है शाम साथ बजे से रक्तदान का सिलसिला चल रहा था जिन लोगों ने रक्तदान किया उन्हें बलड बैंक की और से प्रशस्ति पत्र दिया गया सेकड़ों लोग रक्तदान करने जमा हुए थे शाम साथ बजे के बाद रक्तदान करना मुनासिब नहीं या देखकर रक्तद सिफ काम ले और उनकी टीम ने बढ़िया काम किया इस पर समाज के विभीन लोगों ने सरहना भी की ब्यूर रिपोर्ट इंडेंटिवी नियूज मैं एक चाइड स्पेशिलिस्ट हूँ और मैं प्रैक्टिस करता हूँ और मैंने सुना के बल्यान में एक बहुत अच्छा औरगनाइजड ब्लड डोनेशन कैम्प है इस सिलसले में मुझे इन्वाइट किये के कैम पे आप प्लीज आजाएए और हमारे होसला अफ़ाई कीजिए तो एक कैम्प इस कैम के बारे में बते हैं क्या कैम में क्या साच अच्छा करने के लिए मैं ही आया जीव है अच्छा करने के लिए और डोनेट किये कई लोगों को तो अभी रात होने के वज़े से कल बुलाया जा रहा है इनके होसला देखके यह लग रहा है मुझे इससे पहले आपने ब्लेट बैग ब्लेट डोनेट पिशन बैग देखा था आपने कभी बहुत बार देखा हूँ इतनी बड़ी संख्या में लोग थे कि आज यह पहली बार आप देख रहा हूँ और इसके लिए इमका एंतुजयाजम देखके बहुत अच्छा लग रहा है कि यहां आईसा प्रोग्राम इन लोग ऐसे कैंप्स इन लोग रखते हैं जो इन जनरेल इंसानियत का फायदा कर रहे हैं और इन लोग इस मंच से जो यह मंच है आज शाहिन बाग कल्यान का जो मंच है और जो रीजन से इन लोग यहां आज चालीस दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं ये प्रूव करता है कि खून का एक ही रंग होता है इसमें कोई मजब नहीं हो देरर अभीवासों को यही संदेश है कि अमन भायचारा यही फैलाओ यही काम आने वाला है इसके अलब और कुछ काम नहीं आने वाला है अगर हम नफरत फैलाएंगे और इसके वज़े से जैसे आग जब लगती है तो वो यह नहीं देखती कि कौन से मख़ब के शख्स को लग रही है आग तो पूरे के पूरे लोगों को पूरे महलों को पूरी आबादी को खतम करती है वो यह नहीं देखती कि कोई हिंदू है कि कोई मुसल्मान है कि कोई सीख है वो यहीं देखती कि भाई मुझे सब को खतम करना है मुझे बरबादी मुझे तबाई मचाना है तो आज इन लोग का जो कैम्प है, it is an effort it is a एक पहल है इनकी कि हमारे इस देश में जो कई सालों से थोड़े सालों से देखा जा रहा है मायूसी का माहूल फैलाया जा रहा है एक हेट्रिट का माहूल फैलाया जा रहा है तो मैं तहे दिल से दुआ करता हूँ कि ऐसे मंच और आजाए जो एकता भायचारा, अमन पीस ये फैला है और ये लाल रंग सब को काम आएगा मैं चाहता हूँ कि ये लाल रंग लोगों के अंदर जाके फाइदा पहुचाए ना कि लोग कोशिश करें कि कैसे हम लोगों के अंदर से लाल रंग निकालें प्लैड बैंक कल्या नितिन आलेला हूँ हम इस साड़े पास बजले पस्विन ये आता दाहा वाजे परंत हम से रख्टदान शिबिजे सा कारेगरम चालू होता ता परंत हम चकड़े रख्टदाती दोन्षे जाली लिया है हम अधे मुझे भरपूर महिलांस समावेश्ट होता चाहिन बागेट कलिया हमने यहाँ पर चालू किया CA, NRC, NPR के जो है कंटेम के लिए कि ये जो कानून रद्ध करे ये जो है सविधनिक तरीके से जो सविधन के खिलाप जा रहा है उसके लिए हमारा यह आंदोलन था आंदोलन में विवित परकार के हमने सामाजिक कारिये यहाँ पर किये उसी की एक कड़ी थी कि अभी जो देली में वातावरन खराप परने की कोशिश की गई और कुछ लोग जो राजकारने के तरफ से हंदू-मुसलिम के रंग देने की कोशिश की गई उसे हम किस तरीके से मिटा सकते हम उस दूरी को क्योंकि हम जरूर कर रहे हैं लेकिन आंदोलन हमारा किसी जाती विशेश के साथ या किसी प्रांथ के साथ नहीं बलके हमारा इस कानून के खिलाब विशे विरोध है और हमारे साथ सारे जाती धर्मों के लोग मिले हुए है तो आज हमने जो रक्तदान शिवीर यहाँ पर रखा उसका उद्देश हैसा था कि लहू का रंग एक है लहू का कोई रंग नहीं ल बचाना जानता है कि इस て के जिसम से निकल गया एक उसी करें किसा मारे संकल्प लने के नियुकर एक हमें करें के किसी की जिनदगीं का बचाएंगे और देश में जो है हम जो है क्मानवता और इंसानियत का पैगाम देंगे यही हमारा उद्देश्था जिसके लिए पांच बजे से जो है संकल ब्लड बैंक की पूरी टीम यहां पर जो है अपनी सेवाएं देरी थी मैं शाहिन बागेट कलियान की तरफ से संकल ब कि अस्त्रों ने उनको बताया कि यह जो है रात के टेम में नहीं लिया जाता बलड लेकिन उनका उत्सा और उनका जोर इतना था कि आम मजबूरन हमको जो है यह करना पड़ा अभी भी आप देख रहे हैं कि सेकडों की संक्या में यहां पर जो है डोनर्स हैं लेकिन अब तक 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 रिवन तीन साड़े थीन सो आधिमियों का यहां पर इंडरी की गई मगर वहां कुछ वजे से नहीं दे पाए वह खिला उनकी संक्या जादा थी क्योंके शाहिन बाग महिलाओं से आबाद है और इस बार जबके उनको बताया गया टेकनिशन भी बता रहे थे उनका जो है ब्लड का जो है नो हमोगलोबिन कुछ कम होता है आपको कुछ यह लेकिन उसके बावजीद भी उनके जोश में कोई कमी नहीं थी वह बता रहे थे समाज को जो है हमारी जरुवत है और हम जो है ना इंसानियत को बचाने के लिए लिए लोग का चाहिए नर्सी और एंपियार उसके विरोध में हम यहां पर शाहिन बार्ग में बैठे हुए है और उस वक्त तक बैठेंगे जब तक के यह कानून वापस नहीं हो जाता दो कानून की तो हुकूमत बास नहीं कर लीए और नर्सी की लेकिन एंपियार के भी बात चल रही है एंपियार भी हमें जो जणगर्णा पहले होती थी नमिदान के दायरे में जो होती थी वो हमें मन्जूर है जो 2011 में हुई थी अगर वैसी जणगर्णा होती है तो वेलकम मोस्ट वेलकम लेकिन अगर एंपियार के तानलुक से जो अभी उसमें 10-12 सबालात और एट किये है एक में से जिसकी डेट आने के कुछ अफवाय चल रही है तो यह एंपियार हमें मन्जूर ही नहीं हमें साधी जनगर्णा जो पहले से होती है यह आजादी के बास से वो मुस्ट वेलकम हम उसके मुताबिक मालूमात देने को तयार है और हम जो यह संभीदान के दायरे मे यह जो प्रोडेंज कर रहे है यह उस वक्त तक करेंगे जब तक क्षिक आनून वार्णा पस नहीं और हम 6 कंटिनीवसलिया बेटे हुए उस वक्त तक वैठेंगे जब तक क्षिक ए कानून पापस, अज हमारा ब्लाठ डॉनेशन क्याम इस बात का सुबूत है हिंदूस्ता इस ब्लड डोनेशन केप में बगर किसी जाद धर्म की तफरीक के हमारे दलिव भायों ने भी ब्लड दिया, मुस्लिम भायों ने भी दिया, एस्टी ने भी दिया, हिंदू भायों ने भी दिया. तो ये हुकूमत की समझ लीजिए कि गाल पर एक तमाचा है, कि वो अगर लड़ा और हुकूमत करने की पॉलेशी लाना चाह रहे, तो ये हिंदूस्तानी अवाम को मनजूर नहीं है. पब्लिक इसकी जो है तो बहुत ज़्यादा इसकी मुखालिफत करती है, और सबसे बड़ी बात किया है मेरे भाई कि जो आप आज ब्लड दिया गया, ये जब एक जगा जमा होंगा तो इसमें मालूम नहीं पड़ेगा कि ये ब्लड किसका है, क्रीन वर दिलेला क्रमांका वर संपर का साथुशक्ता, अमसा नमबर आहे 9320-420-420, तरह आतावेज है ले निरोप गयनेची, नमस्कार.